वेल, दोस्तों अगर आप भी अपने क्रेडिट कार्ड के थ्रू पैसे को ट्रांसफ़र करना चाहते हो अपनी Bank अकाउंट के अंदर तो भाई देखो आपको प्ले स्टोर के ऊपर ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशन मिल जाएँगी जो कि आपका पैसा ट्रांसफ़र तो कर देंगी लेकिन वो आपका एक से दो दिन का टाइम ले लेती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आप अपना जो पैसा है वो इंस्टेंट ही ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो फिर चलो कार्यक्रम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम जिस एप्लीकेशन के बारे में बात करने वाले हैं इसका नाम है जीवी कैश। अब देखो जीवी कैश की आपके प्ले स्टोर पर रेटिंग ठीक ठाक देखने को मिल जाएगी प्लस में इसके एक लाख से ज्यादा डाउनलोड भी हो चुके हैं। जीवी कैश तीन साल से इस मार्केट के अंदर काम कर रहा है और तीन साल ये पुरानी एप्लीकेशन भी हो चुकी है, तो भी आप यहाँ पे ट्रस्ट कर सकते हो। आपको पता है मार्केट के अंदर ना इंस्टेंट पेमेंट करने वाली बहुत सारी ऐप हैं, लेकिन उनमें जो चार्जेस लगते हैं ना वो भाई थोड़े से ज्यादा लगते हैं। लेकिन जीवी कैश एक ऐसी एप्लीकेशन है जहां पे आपको कम चार्जेस पे जो पैसा है आपके क्रेडिट कार्ड से डायरेक्ट आपके Bank अकाउंट के अंदर इंस्टेंट ट्रांसफर हो जाता है। अभी इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, तो भाई एक बार आप वीडियो बिना स्किप करें देख लेना। तो दोस्तों सबसे पहले आपको GV cash application play store से डाउनलोड कर लेना है। इसका मैं आपको डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड करवा दूंगा। एप्लीकेशन को डाउनलोड होने के बाद आपको सिंपली इसको ओपन करना है। हम थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेते हैं डाउनलोडिंग होने का। तो दोस्तों एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहले ना आपको अपने Phone number के थ्रू लॉगिन करना पड़ेगा। और भाई देखो इस एप्लीकेशन के अंदर आप पे बिल कर सकते हो, मतलब जो भी आपको उसको पे कर सकते हो, रिचार्ज कर सकते हो, पे एजुकेशन फी, और यहाँ पे बहुत सारी ऐसी सर्विस है जो कि आप यूज कर सकते हो। और जो हम अपने क्रेडिट कार्ड का पैसा ट्रांसफर करने वाले हैं ना, यही पे एजुकेशन फी पे क्लिक करके हम करेंगे। लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। तो भाई लॉगिन करने के लिए मैंने यहाँ पे अपना Phone number डाल दिया। Phone number डालने के बाद आपको सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा प्रोसेसिंग में चला गया है। अब यहाँ पे आपको थोड़ा वेट कर लेना है। अब आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे सिंपली वेरीफाई करवा देना है। अब दोस्तों ओटीपी वगैरह वेरीफाई करवाने के बाद अगर आपका इसमें ऑलरेडी अकाउंट बना पड़ा होगा तो आप सिंपली इसमें लॉगिन हो जाओगे, और अगर आपका पहले से कोई अकाउंट नहीं होगा तो आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको सिंपली प्रोफाइल वाले सेक्शन के अंदर आ जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले आपको इनवाइट फ्रेंड का ऑप्शन देखने को मिलता है, उसके बाद सेकंड नंबर पे आपको प्रोफाइल डिटेल मिलती है। अगर आप यहाँ पे प्रोफाइल डिटेल पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपको सबसे पहले अपना फुल नेम डालना पड़ेगा, उसके बाद मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी वेरीफाई करवानी पड़ेगी, डेट ऑफ बर्थ और अपना कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे आपको डाल के सिंपली आपको इसको अपडेट करना पड़ेगा। मेरी ऑलरेडी ये सारी चीज डाल रखी है, इसलिए मेरे को यहाँ पे कुछ भी छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको ये सारी डिटेल यहाँ पे कंप्लीट करनी पड़ेगी। उसके बाद आपको सिंपली अब बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो माई कार्ड के अंदर आपको, मतलब आप जितने भी कार्ड यहाँ पे ऐड करते जाओगे ना, वो सारे कार्ड आपको माई कार्ड के अंदर देखने को मिल जाएंगे। अब एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर देख सकते हो मैंने ना अपना एचडीएफसी Bank का क्रेडिट कार्ड यहाँ पे ऐड कर रखा है। अब भाई देखो आप जिस भी कार्ड के थ्रू पैसा निकालना चाहते हो सबसे पहले आपको वो वाला कार्ड यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको प्लस वाला आइकन मिल जाता है, आप इस पे क्लिक करके अपना क्रेडिट कार्ड ऐड करोगे। अब यहाँ पे आपको एक चीज का ध्यान देना है कि जिसके भी नाम से अकाउंट ये बन रहा है ना जीवी कैश का, उसी के नाम से वो क्रेडिट कार्ड होना चाहिए, तभी आपकी ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो पाएगी। अब यहाँ पे सिंपली कार्ड को वेरीफाई करवाने के लिए आपको स्टार्टिंग के चार डिजिट कार्ड के नंबर डालने पड़ेंगे और आपको एंडिंग के भी चार डिजिट डालने पड़ेंगे। उसके बाद नीचे करने पे यहाँ पर आप देख सकते हो आपको यहाँ पे एक फोटो अपलोड करनी पड़ेगी फ्रंट साइड से और एक फोटो अपनी अपलोड करनी पड़ेगी बैक साइड से, और आपको फाइनली ऐड कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और सिर्फ़ आधे से एक घंटे के अंदर जो आपका क्रेडिट कार्ड है, वो वेरीफाई भी हो जाएगा और यहाँ पे ऐड भी हो जाएगा। और एक बार अगर आपका ये कार्ड वेरीफाई हो जाता है तो भाई आप इजीली इस कार्ड के थ्रू आप ट्रांजेक्शन कर सकते हो। लेकिन अभी हम बैक आते हैं, मैं आपको ट्रांजेक्शन करके भी दिखाने वाला हूँ। अब एक हमारा रहेगा केवाईसी वेरिफिकेशन अब देखो यार, पहले ना जब भी आप क्रेडिट कार्ड से बैलेंस अपने Bank अकाउंट में विड्रॉ करते थे ना तो हमको वहाँ पे कोई भी केवाईसी वगैरह वेरीफाई नहीं करवाना पड़ता था। लेकिन अभी आपको अपना पैन कार्ड भी वेरीफाई करवाना पड़ेगा और अपना आपको आधार कार्ड भी वेरीफाई करवाना पड़ेगा और ये बिल्कुल मैंडेटरी है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अपने दोनों डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा रखे हैं। आपको पैन कार्ड वाले सेक्शन के अंदर अपना पैन कार्ड का नंबर डाल के उसको वेरीफाई करवा देना है और आधार कार्ड वाले सेक्शन के अंदर आपको सबसे पहले अपना आधार कार्ड डालना पड़ेगा, उसके बाद आपके नंबर पर ओटीपी आएगा। ओटीपी के थ्रू अपना वेरिफिकेशन आप करवा सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं पेन पे क्लिक करता हूँ तो मेरा दिखा रहा है PAN card already verified, Aadhaar card भी मेरा ऑलरेडी वेरीफाइड है। तो भाई अब मेरे को यहाँ पे कोई भी वेरिफिकेशन का काम करवाने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिंपली यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद बाकी कोई भी डिटेल हमारे काम की नहीं है। अगर देखो भाई आपको एक और टिप मैं बता देता हूँ, अगर आप इन्वाइट फ्रेंड पे जाते हो ना तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो मेरा अभी रेफरल है, मैंने सिर्फ़ एक मतलब अपने दोस्त को ज्वाइन करवाया था। अगर मैं उसको ज्वाइन करवाता हूँ तो मेरे को यहाँ पे सौ कॉइन देखने को मिलते हैं और उसको पचास कॉइन देखने को मिलेंगे। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी अपना यही रेफरल लिंक दे रखा है। अगर आप उस लिंक से डाउनलोड करते हो तो यहाँ पे आपको 50 कॉइन देखने को मिलेंगे और मेरे को यहाँ पे 100 कॉइन मिलेंगे। अब इस कॉइन का सबसे बड़ा फ़ायदा पता है क्या है? जब भी आप अपनी ट्रांजेक्शन करते हो ना तो ट्रांजेक्शन के ऊपर आपको 1.5 परसेंट या फिर मैक्सिमम अगर आपको दो परसेंट का भी चार्जेस लगाया जा रहा है तो ये जो आपके चार्जेस वाले पैसे हैं ना, ये आपके रेफरल में, यानी कि जितना भी आपका बैलेंस पड़ा हुआ है, उसमें से डिडक्ट हो जाएँगे और वहाँ पे आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं पे करने पड़ेंगे। I hope आप समझ गए होंगे कि रेफरल इसका किस तरह से काम करता है। आप जितने भी रेफरल बनाते जाओगे, उतनी ज़्यादा आपकी ट्रांजेक्शन फ्री होती जाएगी। आपको यहाँ पे मेरा रेफरल कोड देखने को मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पे पचास को लेना चाहते हो तो भाई इस कोड के थ्रू आप अपना अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हो। अब दोस्तों चलो एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि आप किस तरह से अपने क्रेडिट कार्ड से बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हो। देखो यहाँ पे सबसे पहले आपको वॉलेट का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। आपने जो भी अपना रेफर वगैरह कर रखा होगा, वो सारा आपका यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। उसके बाद आपको सेकंड ऑप्शन में education fee from credit card का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे आपको कोई भी सरचार्ज नहीं देना पड़ेगा। लेकिन अगर वहीं पर अगर आप रेंट पेमेंट करते हो ना तो यहाँ पे आपको दो से तीन परसेंट के एक्स्ट्रा चार्जेस भी देने पड़ जाएँगे। तो भाई इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भी आप अपने क्रेडिट कार्ड के थ्रू बैलेंस ट्रांसफ़र कर रहे हो, आप हमेशा एजुकेशन फ़ी के मोड में ट्रांसफ़र करना। उसके बाद अगर आप जीएसटी पेमेंट वगैरह भी करना चाहते हो, वो सारी चीज़ें भी आप यहाँ पे कर सकते हो। लेकिन अभी हम एजुकेशन फ़ी पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, सबसे पहले ना आपको अपने यहाँ पे Bank अकाउंट ऐड करना पड़ेगा, जिस भी Bank के अंदर आप ये पैसा रिसीव करना चाहते हो। यहाँ पे आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके देख सकते हो, आपको सबसे पहले अपना अकाउंट नंबर डालना पड़ेगा, उसको मतलब रीवेरीफाई कर देना आईएफसी कोड यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे पैन कार्ड भी वेरीफाई करवाना पड़ेगा, जिसका भी आप यहाँ पे Bank अकाउंट डाल रहे हो, उसी का पैन कार्ड होना चाहिए और उसी का आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा। एक निकनेम डाल देना ताकि आपको फ्यूचर में जब भी आप बैलेंस ट्रांसफ़र करो तो आसानी होती है। और उसके बाद ये सारी डिटेल डालने के बाद आपको सिंपली इसको सेव कर देना है। और जैसे ही आप सेव कर देते हो, आपके अकाउंट के अंदर एक रुपये या मतलब क्रेडिट किया जाएगा अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए। उसके बाद आपका भी अकाउंट ऐसे यहाँ पे शो होने लगेगा। आपको सिंपली ये वाला अकाउंट सिलेक्ट करना है, जिस भी Bank के अंदर आप पैसा भेजना चाहते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास ये सारी डिटेल आ रही है। अगर मैं यहाँ पे अमाउंट डालता हूँ, एग्जाम्पल के लिए ना मैं यहाँ पे दस हज़ार रुपये का अमाउंट डाल रहा हूँ। उसके बाद सिलेक्ट सोर्स कार्ड, मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा ना तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी मेरा कार्ड यहाँ पे ऑलरेडी ऐड होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। अब मेरे को यहाँ पे पेमेंट मोड में आईएमपीएस और एनईएफटी दो ऑप्शन आ रहे हैं, लेकिन अभी मेरा एनईएफटी इनेबल नहीं है तो मैं यहाँ पे आईएमपीएस करूंगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो इंस्टेंट पेमेंट और मेरा ये नेक्स्ट डे वर्किंग पेमेंट। अब हम यहाँ पे आईएमपीएस कर रहे हैं तो भाई ऑब्वियस सी बात है पैसा मेरे दो से तीन मिनट के अंदर Bank अकाउंट के अंदर क्रेडिट हो जाता है। लेकिन अगर आप एनईएफटी सिलेक्ट करते हो तो हो सकता है कि अमाउंट आने में आपको तीस मिनट का भी टाइम लग जाए। तो भाई इसलिए मैंने यहाँ पे आईएमपीएस सिलेक्ट किया है। और मैं मान के चलता हूँ अगर मैं इनके चार्जेस को कम करना चाहता हूँ, देखो अगर आप इंस्टेंट पैसा ट्रांसफर करना चाहते हो तो वो आपको वन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट का चार्ज देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ये पैसा नेक्स्ट वर्किंग डे में लेना चाहते हो तो यहाँ पे आपको वन पॉइंट फिफ्टी नाइन परसेंट का चार्ज देना पड़ेगा। अब देखो भाई ऑब्वियस सी बात है, आप जितना जल्दी पैसा लोगे उतने ही ज्यादा आपको चार्जेस पे करने पड़ेंगे। लेकिन मैंने आपको जैसा स्टार्टिंग में बताया था, अगर आपके पास कुछ कॉइन्स है ना, देखो जैसे कि अब मेरे को यहाँ पे अगर मैं इंस्टेंट यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ तो मेरे को यहाँ पे जो अमाउंट है दस हजार रुपये दिखाया जा रहा है, सर्विस चार्ज मेरा one point six nine percent के हिसाब से एक सौ उनहत्तर रुपये शो किया जा रहा है और जो मेरा I M P S N E F T charge है वो मेरा चार रुपये लिया जा रहा है और यहाँ पे मेरे को जीएसटी इकतीस रुपए की देनी पड़ रही है। अब देखो अगर मैं इसको नीचे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे जो मेरा फाइनल अमाउंट है दस हजार दो सौ चार रुपए ये मेरे से एक्स्ट्रा लिए जा रहे हैं। लेकिन अगर मेरे वॉलेट के अंदर ये दो सौ चार रुपए ऑलरेडी पड़े होते ना तो मेरे को यहाँ पे कोई भी चार्ज नहीं देने पड़ते। अभी मैं आपको इसका लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ। देख सकते हो मेरे वॉलेट बैलेंस के अंदर इक्कीस रुपए पड़े हुए हैं। अगर मैं इसको क्लिक कर देता हूँ तो जो मेरे चार्जेस हैं वो कम हो चुके हैं। इसलिए मैं आपको कह रहा था कि अगर आपके वॉलेट बैलेंस के अंदर पैसे पड़े हुए हैं तो वही आप ये चार्जेस को मतलब चाहो तो खत्म भी कर सकते हो। और मैं आपको इसका भी नमूना दिखा देता हूँ। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं यहाँ पे सिर्फ 800 अमाउंट डालता हूँ ना तो यहाँ पर आप देखो अब जो मेरे चार्जेस है ना वो 800 के ऊपर अठारह रुपये चार्ज लिए जा रहे हैं और मेरे वॉलेट के अंदर इक्कीस रुपये पड़े हैं। तो भाई अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ ना तो यहाँ पर आप देखना जो मेरे चार्जेस हैं वो बिल्कुल जीरो हो जाएंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जो मेरा टोटल रीपेमेंट है वो आठ सौ रुपये का है और मैंने आठ सौ रुपये अमाउंट मतलब यहाँ पे अमाउंट के अंदर डाल रखा है। अब जो मेरे क्रेडिट कार्ड से पैसे कटेंगे वो सिर्फ आठ सौ रुपये कटेंगे। लेकिन भाई बस मैं ये आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा था कि जो आपका वॉलेट बैलेंस है वो किस तरह से काम करता है। आपको यहाँ पे मिनिमम एक हज़ार रुपये की अपने ट्रांजैक्शन करनी ही पड़ेगी। मैं आपको एक हज़ार रुपये की ट्रांजैक्शन करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक हज़ार रुपये अमाउंट डाल दिया। उसके बाद मैंने अपना कार्ड सेलेक्ट कर दिया, I am P S में कर रहा हूँ, इंस्टेंट में पैसा लेना चाहता हूँ, सरचार्ज वगैरह आप सारी चीज़ें देख सकते हो। और जो मेरा वॉलेट बैलेंस है वो इक्कीस रुपये यहाँ पे टिक हो रखा है। अब मेरे कार्ड के थ्रू एक हज़ार दो रुपये काटे जाएंगे। मैं यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हो थोड़ा प्रोसेसिंग में जा चुका है। अब कार्ड वाले सेक्शन के अंदर मेरे को यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा और अपने कार्ड की जितनी भी डिटेल है वो सारी मेरे को यहाँ पे एंटर करनी पड़ेगी। अब एक बार डिटेल एंटर करके मैं आपको वीडियो के अंदर आगे मिलता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने कार्ड डिटेल ऐड कर दिया है। अब मैं फाइनली पे नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। अब ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग हो रहा है और यहाँ पे लिखा पड़ा है कि do not press the refresh button. अब भाई हमको यहाँ पे एक से दो मिनट का वेट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं तुरंत ही दो सेकंड के अंदर अंदर एक्सिस Bank की वेबसाइट पे आ चुका हूँ। अब मेरे फोन नंबर पे एक ओटीपी आएगा जिससे भी मेरा क्रेडिट कार्ड लिंक है वो ओटीपी मेरे को यहाँ पे वेरीफाई करवाना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे क्रेडिट कार्ड के थ्रू एक हज़ार दो रुपये नब्बे पैसे काटे जा रहे हैं और जो मेरे अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र किए जाएँगे पैसे, वो हमारे एक हज़ार रुपये, यानी कि मेरे को यहाँ पे इतने रुपए पे सिर्फ़ दो रुपये चार्जेस देने पड़ रहे हैं, क्योंकि मेरे जीवी कैश वॉलेट के अंदर ऑलरेडी पैसे पड़े हुए थे। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ओटीपी भी डाल के इसको सिंपली कंफर्म कर दिया। कंफर्म करने के बाद ये दोबारा से थोड़ा प्रोसेस में चला जाएगा। अब यहाँ पे आपको भी थोड़ा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अब जो हमारी पेमेंट है, अब मेरे क्रेडिट कार्ड से कट के सबसे पहले जाएगी जीवी कैश के पास। अब देखो, यहाँ पे जो मेरी ट्रांजैक्शन है, वो सक्सेसफुल मतलब कंप्लीट हो चुकी है। मेरे को ऑर्डर आईडी, मेरा कितना अमाउंट कटा है वो मेरे को दिखाया जा रहा है, कितने मेरे के चार्जेस लिए गए हैं वो दिखाया जा रहा है, और मेरे वॉलेट से कितने पैसे यूज़ हुए हैं वो मेरे को दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी इससे एक बार पैसा ट्रांसफ़र किया था, जो कि मेरा सत्ताईस हज़ार चार सौ छियासठ रुपये था, और यहाँ पे मेरे पास जीबी कैश की तरफ से भी नोटिफिकेशन आ चुका है। लेकिन अभी मेरा एक बार ट्रांजैक्शन फेल हो गया था, क्योंकि मेरे को ज़्यादा टाइम लग गया था। लेकिन अभी जो मैंने ट्रांजैक्शन किया वो मेरा सक्सेसफुल यहाँ पे दिखा रहा है अभी तो टाइमिंग वैसे, लेकिन एक हज़ार दो रुपये की ट्रांजैक्शन मेरे को यहाँ पे शो करी जा रही है, और ये ट्रांजैक्शन मेरी बाईस नवंबर दो हज़ार चौबीस की है। और दोस्तों यहाँ पे मेरे को कैशबैक भी दिया गया है। मान के चलते आप जितने भी अमाउंट का ट्रांजैक्शन करते हो ना, और उस अमाउंट पे आपका जितना भी चार्ज लगाए, उस चार्ज का आपको कुछ ना कुछ कैशबैक भी जरूर दिया जाएगा। मैं एक बार आपको वॉलेट हिस्ट्री में भी ले जाके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो ट्रांजैक्शन फीस जो मेरे वॉलेट से कटी थी वो मेरी इक्कीस रुपये छिहत्तर पैसे है, लेकिन यहाँ पे मेरे को कैशबैक रूप में छह रुपये इकतालीस पैसे भी मिल चुके हैं। अगर मैं आपको होम पेज में भी ले जाके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो छह रुपये इकतालीस पैसे मेरे यहाँ पे अपडेट हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे को बोला जा रहा है कि भाई जो आपकी एजुकेशन फी है वो इनके अकाउंट में सक्सेसफुल ट्रांसफर कर दिया गया है, जो कि मेरे हज़ार रुपये थे। अब देखो आपको यहाँ पे ना एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि जो हमारा क्रेडिट कार्ड ऐड किया जा रहा है, मतलब उसका नाम, जैसे कि एग्जांपल के लिए जिसका नाम ऐड था उसका नाम था अमित, और पैसा जिसके अकाउंट में गया है उसका नाम है सुमित। तो भाई आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान देना है कि कार्ड ऐड करने वाला भी अलग होना चाहिए और पैसा जिसके अकाउंट में जा रहा है वो भी बंदा अलग होना चाहिए। अब आप ऐसा मत सोचने लग जाना कि भाई मैं अपने ही क्रेडिट कार्ड से पैसा निकाल के अपने अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर लेता हूँ। भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना वाला, आपकी जो ट्रांजेक्शन है वो फेल हो जाएगी। आप अपने कार्ड से पैसा निकाल के किसी दूसरे के अकाउंट में भेज सकते हो। तो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस जीवी कैश से बैलेंस ट्रांसफर करने का। अब भाई देखो यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखना, सबसे पहले तो भाई जीवी कैश अगर आपके पास है तो उसको लेटेस्ट वर्जन के अंदर अपडेट कर लेना। और आपको एक बात और ध्यान रखना है कि जब भी आप अपना पैसा ट्रांसफर करोगे ना तो भाई उससे पहले आप अपनी केवाईसी जरूर करवा लेना, क्योंकि दोस्तों आज की डेट में जहां पे भी पैसे की लेन देन हो रही हो आप वहां पे अपनी केवाईसी जरूर करवा के रखना। इससे एप्लीकेशन का भी ट्रस्ट बढ़ता है और आपके प्रति एप्लीकेशन का भी ट्रस्ट बढ़ता है। बाकी दोस्तों अगर आपको ट्रांसफर करने में कोई भी दिक्कत आई हो आप एक बार मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। बाकी हम मिलते हैं अपनी अगली किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।